नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। आज से तीन दिनों के Punjab दौरे पर है दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal. Punjab पहुंच चुके हैं, लेकिन Punjab पहुंचते ही Arvind Kejriwal का जमकर विरोध हो रहा है। विरोध की बड़ी अपडेट आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको Arvind Kejriwal का स्टेटमेंट दिखा देते हैं कि उन्होंने Punjab जाने से पहले क्या कुछ सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है। उन्होंने लिखा है कि आज से तीन दिन की Punjab यात्रा पर हूं। भगवंत मान जी ने Punjab का पहला school of eminence बनाया है, आज उनके साथ उसका उद्घाटन करेंगे। अब Punjab के गरीब लोगों को भी अच्छी शिक्षा मिलने लगेगी। एक गरीब बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले, उससे हम भागीदारी हो, इससे बड़ा पुण्य का काम नहीं, इससे बड़ा राष्ट्र निर्माण का कार्य नहीं। आज उस स्कूल को देखने के लिए बहुत उत्साहित हूं। अब एक एक करके Punjab के सभी स्कूल शानदार बनाएंगे। मतलब जिस स्कूल की चर्चा Arvind Kejriwal करते हैं, जिस पढ़ाई मॉडल की चर्चा Arvind Kejriwal करते हैं, वो अब Punjab में जाकर कर रहे हैं। school of eminence का उद्घाटन करने के लिए Arvind Kejriwal Punjab पहुंचे हैं, जहां पे उनका विरोध हो रहा है। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ जुड़े हुए हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, क्यों पहुंचे हैं Arvind Kejriwal Punjab?
देखिए, सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि Arvind Kejriwal Punjab क्यों गए हैं। भगवंत मान की इस पर फजीहत हो रही है कि एक मुख्यमंत्री उद्घाटन करता है एक स्कूल का और दूसरे मुख्यमंत्री को बुलाता है उद्घाटन करने के लिए साथ में। क्या Punjab के मुख्यमंत्री की औकात नहीं है कि वो अपने बनाए हुए एक स्कूल का उद्घाटन कर सके? Arvind Kejriwal जो क्रेडिट लेने की कोशिश करते रहते हैं, हर जगह पर दिखाई पड़ेंगे जहां पर आम आदमी पार्टी से जुड़ी कोई गतिविधियां होगी। अगर Kejriwal को नहीं बुलाया जाता Punjab में तो इसका मतलब है भगवंत मान का पत्ता कट जाता,
सवाल यही है कि Punjab के मुख्यमंत्री भगवंत मान है, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, उनकी क्या जरूरत पड़ गई Punjab?
क्योंकि Punjab में एक उद्घाटन है, उसके बाद रैली है, उसमें Arvind Kejriwal नहीं होंगे तो भगवंत मान के बारे में ये तो Punjab के अंदर परसेप्शन जाएगा कि अब ये सत्ता पर खुद ही कब्जा करके बैठे हैं, यानी कि सर्वे सर्वा Punjab के भगवंत मान हैं, जबकि Arvind Kejriwal को दिखाना है कि जितने आम आदमी पार्टी के नेता हैं, एक और राज्य में सरकार है यानी Punjab में है, लेकिन भगवंत मान कोई नहीं है, उसके हाथों की कठपुतली है। लेकिन दूसरा सवाल यह है, और Arvind Kejriwal वहां पर जिस स्कूल के उद्घाटन के लिए जा रहे हैं, उसके बाद Amritsar में रैली भी है। ये Arvind Kejriwal जैसे लोग जो बार-बार कहते थे वीआईपी कल्चर, वीआईपी कल्चर को प्रमोट नहीं करना चाहिए, हम तो आम आदमी हैं, सामान्य व्यक्ति हैं, पूरा Amritsar को घेराबंदी कर दिया गया है। रूट चार्ट निकाला गया है कि Amritsar में Kejriwal की रैली होगी, कौन-कौन जगह पर कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता, और इस पूरे Amritsar को किलेबंदी की गई।
बताया जा रहा है कई लोगों को डिटेन भी किया गया है।
लेकिन ये दूसरी बात है, ये जो वीआईपी कल्चर के बाद एक और कल्चर Arvind Kejriwal ने शुरू किया और इसी के कारण विरोध हो रहा है Kejriwal का। Kejriwal की बहन को गिरफ्तार कर लिया गया। ये विक्रम सिंह मजीठिया का कहना है कि Kejriwal जिसे चुनाव के दौरान अपनी बहन कहता था Sippy Sharma को, उसको डिटेन किया गया है। डिटेन क्यों किया गया? क्योंकि Arvind Kejriwal अभी जिस स्टेट की बात कर रहे हैं, जिस एजुकेशन सिस्टम की बात कर रहे हैं, जहां पर बता रहे हैं कि Punjab में अब गरीबों को अच्छे स्कूल में एडमिशन होगा, ऐसे एजुकेशन जो मॉडल है Arvind Kejriwal का, वो सिर्फ बिल्डिंग तक सीमित होता है। जैसे दिल्ली में किया गया, दिल्ली में कुछ मॉडल स्कूल बनाए गए, 2000 करोड़ रुपया डकार गया मनीष सिसोदिया Arvind Kejriwal मिलके ये बिल्डिंग बनाने में, क्योंकि बिल्डिंग बनाएंगे, बढ़िया स्विमिंग पूल बनाएंगे, बोट्स लाएंगे, तो इसका मतलब है कि उसकी ठेकेदारी होगी। pwd डिपार्टमेंट जो दिल्ली में था, वही pwd डिपार्टमेंट ने उसकी जिम्मेदारी ली और Punjab में पता चलेगा कि कितने करोड़ रुपया इस स्कूल के नाम पर ये लोग खा रहा है, क्योंकि दिल्ली में तो पता चल गया 2000 करोड़ रुपए के घोटाले की जांच एसीबी कर रही है, क्योंकि उसमें जो बिल्डिंग बनाए गए वो प्राइवेट बिल्डर जो होते हैं अपार्टमेंट बनाते हैं, उससे भी 10 गुना ज्यादा रेट पर था। जो बेंच कुर्सी टेबल खरीदे गए हैं वो मार्केट रेट से 10 गुना ज्यादा रेट पर है। ये पूरा कपूरा डिटेल रिपोर्ट है एसीबी के पास, जिसकी जांच अभी हो रही है।
जी, जिसकी आप जिक्र कर रहे हैं उसकी तस्वीरें भी कुछ सामने आई है, जरा वो अपने दर्शकों को दिखाते हैं। इन तस्वीरों में आप देखिए, ये Punjab में school of eminence की तस्वीरें हैं जिसका उद्घाटन करने के लिए Arvind Kejriwal Punjab पहुंचे हैं। बड़ी-बड़ी बिल्डिंग, शानदार बिल्डिंग्स बनाई गई है। तो क्या इन बिल्डिंगों के नाम पर Arvind Kejriwal एक और नया भ्रष्टाचार कर चुके हैं?
देखिए, ये बिल्डिंग है वो एजुकेशन सिर्फ बिल्डिंग से नहीं होता। एजुकेशन पहले जमाने में गुरुकुल में होता था, उसके लिए बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत होती थी, उसके लिए शिक्षक की जरूरत है, अच्छे शिक्षक चाहिए। अब जब शिक्षक की बात आई है तब पता चला Punjab में हो क्या रहा है। Punjab में 646 जो टीचर हैं, फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर, जो PTI union है, PTI teachers union, जो बेरोजगार हैं, एक साल से ज्यादा समय से वो प्रदर्शन कर रहे थे। जब congress की सरकार थी उनका प्रदर्शन था इस बात को लेकर कि हमें जॉब दो। 646, ये बहुत बड़ा आंकड़ा नहीं है, लेकिन 646 जो PTI बेरोजगार शिक्षक यूनियन है वो congress के सरकार के समय प्रदर्शन कर रहा था। आम आदमी पार्टी के नेता उसके साथ थे। Arvind Kejriwal अपनी रैलियों में इसी यूनियन की एक नेता Sippy Sharma जो है, जिसको Arvind Kejriwal की बहन कहा जा रहा है, इसको स्टेज पर घुमाते थे, ये तो मेरी बहन है, हमारी सरकार आएगी, इन लोगों को तुरंत नौकरी दे दी जाएगी। congress के समय में इन लोगों ने खूब इस्तेमाल किया। यही नहीं, जो Punjab के आम आदमी पार्टी के नेता हैं, जिसके ऊपर आरोप लगाया गया, Gurlabh Singh जो इसी यूनियन के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा, जो अभी शिक्षा मंत्री हैं, वो हमारे साथ जाते थे प्रदर्शन में, ये पानी के टैंक पर चढ़ के प्रदर्शन करते थे और कहते थे जैसे ही हमारी सरकार आएगी तुम्हें नौकरी दे दी जाएगी। ये लोग उस समय से वादा कर रहे हैं, लेकिन इन शिक्षकों की समस्या का समाधान नहीं हुआ। पिछले दिनों ये लोग मोहाली में दो लड़कियां जो फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर की ट्रेनिंग ले चुकी है, वो लड़कियां पानी की टंकी पर चढ़ गई, वहां पर पेट्रोल लिए हुए थे हाथ में, आत्मदाह कर लेंगे, प्रदर्शन हुआ, इन लोगों ने कोई कार्रवाई नहीं की। उससे पहले संगरूर में, जहां से bhagwant mann सांसद था, अभी सीएम है, उससे पहले वो सांसद था संगरूर से, जहां पर ये उपचुनाव में हार गया, आम आदमी पार्टी की हार हुई। क्यों हुई? क्योंकि संगरूर में प्रदर्शन चल रहा है इस बात को लेकर कि bhagwant mann ने धोखा दिया है, Punjab को धोखा दिया है। ये Arvind Kejriwal के पीछे पीछे गुजरात से लेके महाराष्ट्र तक दौड़ता है, गोवा जाता है, Punjab रहता ही नहीं है। इसलिए उस उपचुनाव में हार हुई आम आदमी पार्टी की। वहां पर भी पानी के टैंक पर चढ़ के इन लड़कियों ने प्रदर्शन किया, नीचे धरना दिए गए, कोई सुनवाई नहीं हुई। अब Arvind Kejriwal वहां जा रहा है। अब इसका मतलब है कि Arvind Kejriwal जब जाएगा, प्रदर्शन करेंगे, तो इससे पहले व्यवस्था कर दी गई कि ऐसा नहीं हो Arvind Kejriwal वहां उद्घाटन कर रहे हैं bhagwant mann के साथ और उनके पीछे विरोध प्रदर्शन करने के लिए 500 लोग जो PTI बेरोजगार शिक्षक संघ के हैं वो इकट्ठा हो जाएं, क्योंकि वे घूम घूम के हर क्षेत्र में जाकर प्रदर्शन कर रहे हैं सरकार के खिलाफ कि एक साल तो आपने कहा था कि तत्काल हो जाएगा, congress के खिलाफ हमारा इस्तेमाल किया, अब जब आपकी सरकार आई 2022 से अभी तक, अब तक आपने एक को भी जॉब नहीं दिया, अब टीचर को जॉब नहीं दे रहे हो और यहां पर स्कूल की बिल्डिंग बना के कह रहे हो बहुत बेहतर बिल्डिंग है, बहुत बेहतरीन शिक्षा व्यवस्था हम लोग ला रहे हैं, और उन्हीं लोगों को डिटेन किया गया, Gurlabh Singh को डिटेन किया गया, Sippy Sharma को डिटेन किया गया, और जितने उस संघ के लोग थे सबको कहीं ना कहीं हाउस अरेस्ट किया गया है कि वो बाहर न निकल पाए, क्योंकि Arvind Kejriwal तो मीडिया को अपने साथ लेके चलता है, वो मीडिया मैनेजमेंट उसका ही है जो दिल्ली में इसकी सरकार बनी थी, और मीडिया को गाली भी देगा मैनेज भी करेगा, बैकडोर से पैसा खिलाएगा। पाँच पाँच सौ करोड़ का बजट जो Kejriwal ने मीडिया के लिए दिल्ली में रखा है, Punjab में क्या हाल होगा? Punjab तो पूर्ण राज्य है, यहाँ तो सवाल उठ जाता है, सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं लोग और सुप्रीम कोर्ट सवाल कर देता है कि आपने प्रोजेक्ट के लिए पैसा नहीं दिया और ये 1100 करोड़ रुपया तीन सालों में आपने एडवर्टीजमेंट पर खर्च कर दिया। ये सुप्रीम कोर्ट का सवाल है और सुप्रीम कोर्ट ने रिपोर्ट मांगी थी। अब वहां भी ऐसा ही हो रहा है। इन लोगों को क्या किया जा रहा है? डिटेन किया जा रहा है कि वहां पहुंच गए, प्रदर्शन किया, केजरी की बेइज्जती हो जाएगी,
मतलब मुंह बंद करने की कोशिश की जा रही है।
लेकिन अब ये मुंह बंद नहीं है, ये प्रदर्शन जारी है अलग-अलग जगहों पर। Kejriwal तीन दिन तक Punjab रहेगा। हालांकि मीडिया दिखाए या न दिखाए, Punjab के अलग-अलग इलाकों में किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, बेरोजगार शिक्षक प्रदर्शन कर रहे हैं। ये जो युवा लोग हैं जिसने ड्रग्स माफियाओं के खिलाफ बड़े हमले किए थे Arvind Kejriwal ने, वो उसके परिवार वाले प्रदर्शन कर रहे हैं कि ये शराबी को जो सीएम बनाया है, इसने तो ड्रग को और प्रमोट कर दिया। तो Kejriwal और मान के खिलाफ जो गुस्सा Punjab के अंदर है वो आगे 2024 में दिखाई पड़ेगा। लेकिन Kejriwal ने जो नीच हरकत की है, जिसे अपनी बहन बताता था, उसी को गिरफ्तार करवा लिया। Bhagwant Mann ने जो किया है कि Kejriwal के कदमों में बैठ के Punjab के सम्मान को ठेस पहुंचाया है, उसकी सजा तो इन दोनों को मिलने ही वाली है।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो Arvind Kejriwal ने जिन शिक्षकों से नौकरी का वादा किया था उनको अभी तक नौकरी नहीं मिली है, जिसको लेकर अब जोरदार प्रदर्शन Punjab में हो रहा है। सारे शिक्षक सड़क पे उतर आए हैं जो जोरदार प्रदर्शन Arvind Kejriwal के खिलाफ कर रहे हैं। कईयों को डिटेन कर लिया गया है, पर ये जितने भी शिक्षक हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं वो चुप रहने वालों में से नहीं है, क्योंकि इनकी बड़ी तैयारी है Arvind Kejriwal के खिलाफ हल्ला बोलने की। अब देखते हैं तीन दिनों तक Arvind Kejriwal Punjab में रहेंगे तो उनको किस तरह के विरोध का सामना करना पड़ेगा। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन भोला के साथ मैं पूजा, Capital TV.